नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने चैनल टेक्निकल मुकाबला में। दोस्तों, अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हो और आपका उस कंपनी में pf कटता है तो आज की video आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। और क्यों इंपॉर्टेंट होने वाली है वो मैं आगे चल के इस video में बताने वाला हूं, तो प्लीज़ video में लास्ट तक बने रहें और चलिए video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जब भी आप किसी कंपनी में जॉब करते हो और उस कंपनी में आपका pf कटता है तो सबसे पहले तो आपको ये जानना जरूरी है कि आपका pf कैसे कटता है। तो दोस्तों, जब भी आप किसी कंपनी में जॉब करोगे वो कंपनी आपका आधार कार्ड या कोई और प्रूफ जैसे पैन कार्ड मांगेगी। ज़्यादातर कंपनियां आधार कार्ड मांगती हैं, तो आपको अपना आधार कार्ड सबमिट करना पड़ेगा। और जब भी आप अपना आधार कार्ड वहाँ सबमिट करोगे तो उसके एक या डेढ़ महीने बाद जब भी आप कंपनी में थोड़े परमानेंट बंदे हो जाओगे तो आपको वहाँ एक यूएन नंबर प्रोवाइड करा दिया जाता है। जी हाँ दोस्तों, यूनिवर्सल अकाउंट नंबर इसकी फुल फॉर्म है, जो कि pf में काफ़ी ज़्यादा काम आता है। तो ये आपको प्रोवाइड करा दिया जाता है। और जब भी आप अपना pf निकालोगे, मान लीजिए उस कंपनी में आपको एक साल हो चुके हैं और एक साल बाद आपने वो कंपनी अचानक छोड़ दी। जी हाँ दोस्तों, मतलब रिजाइन नहीं दिया, छोड़ दिया आपने वो अचानक से कंपनी। और मान लीजिए आप अपने गांव चले गए या कहीं भी चले गए और गांव से आने के बाद उस कंपनी में आप जाना भी नहीं चाहते हो और उस कंपनी का आप pf निकालना चाहते हो, तो आपने उस कंपनी का मान लीजिए pf तो नहीं निकाला, बट मान लीजिए उस कंपनी का नाम एक्स था और आपने किसी और कंपनी में ज्वाइनिंग ले ली। जैसे कि आप गांव से आए, समझने की कोशिश करिए बात को, आप गांव से आए और आपने किसी और कंपनी में ज्वाइनिंग ले ली और उस कंपनी में भी सात आठ महीने या एक साल काम कर लिया। और अब एक साल काम करने के बाद आपने भी वहाँ जाहिर सी बात है आधार कार्ड दिया होगा, पर आपको वो कंपनी यूएन नंबर प्रोवाइड नहीं कराती, आपको सैलरी स्लिप प्रोवाइड करा देगी। और अगर आप उस यूएएन नंबर को मैच करें तो वो सेम यूएन नंबर होगा। अब आपने दो कंपनियों में काम कर लिया, अब आप कंपनी में काम तो कर रहे हो और आप अपना pf निकालना चाहते हो, कौन सी कंपनी का? पिछली कंपनी का जिसमें आपने काम किया था। तो मान लीजिए आप किसी साइबर कैफे पे गए, उस pf को निकलवाना चाहते हो या आप खुद ही अपने फ़ोन से ऑनलाइन उस pf को निकालना चाहते हो, तो आपको एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम को फेस करना पड़ेगा। जैसे कि यूएन नंबर तो आपका सेम रहेगा, बट वहाँ आपकी दो मेंबर आईडी क्रिएट हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आपकी मेंबर आईडी, दो मेंबर आईडी क्रिएट हो जाएगी। तो वहाँ आप अगर आप अपना पुराना pf निकालोगे तो वो नहीं निकल पाएगा। जिस कंपनी में आप प्रेजेंट अभी काम कर रहे हो या जिस कंपनी में आपने लास्ट में काम किया था, उस कंपनी का ही मेंबर आईडी यहाँ ट्रैक हो जाएगी। मतलब उसी कंपनी का पैसा यहाँ ऑटोमेटिक मेंबर आईडी सिलेक्ट हो जाएगी वहाँ। अब सवाल आता है कि आप उस कंपनी का पैसा कैसे निकालें। तो ये जो प्रॉब्लम है ये बहुत से लोगों को फेस करनी पड़ती है।
क्योंकि जिनका भी pf कटता है वो ज़रूरी नहीं है कि एक ही Company में काम करते हैं, और एक Company में भी काम करते हैं तो उनका ठेकेदार बदल जाता है या Company का कोई भी मतलब एचआर वगैरह कुछ भी बदल जाता है, जिसकी वजह से उनकी member id चेंज हो जाती है। तो इस वजह से उनको इस प्रॉब्लम का, प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है और वो अपना pf निकालने में असफल साबित होते हैं। तो चलिए video को आगे बढ़ाते हैं और मैं आप लोगों को बताता हूं अपनी मोबाइल स्क्रीन के जरिए कि आप किस तरीके से अपने दो Company के pf को एक member id में transfer कर सकते हैं और उस pf को 100% एक Company में ही निकाल सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर और बताते हैं आपको इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन।
तो दोस्तों, जैसा कि अब आप लोग देख सकते हो, हम लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर आ चुके हैं। दोस्तों, आप लोगों को दो कंपनियों का पैसा या फिर कह सकते हैं दो member id का पैसा एक member id में transfer करने के लिए, यानी एक इकट्ठा करने के लिए, सिंपली सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और वहाँ टाइप करना है UAN, जी हाँ दोस्तों, UAN login, और उसके बाद सिंपली सर्च बटन पे क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप सर्च बटन पे क्लिक करोगे, आपके सामने यहाँ बहुत से लिंक ओपन होके आ जाएंगे। तो आपको सा-, आ, सिंपली सबसे पहले फर्स्ट लिंक पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप फर्स्ट लिंक पे क्लिक करोगे, यहाँ जो आपका पेज है वो एक बार रिलोड हो जाएगा। अब आप लोग देख सकते हैं जो हमारा पेज है वो रिलोड होके ओपन हो चुका है और हम अब डायरेक्टली epfo यानी pf के ऑफिशियल वेबसाइट में एंटर हो चुके हैं। तो चलिए मैं अब अपनी मोबाइल स्क्रीन को रोटेट कर लेता हूं ताकि आपको अब एक बेटर व्यू देखने को मिल सके। तो दोस्तों, जैसा कि अब आप लोग देख सकते हो, हम लोगों ने अपनी मोबाइल स्क्रीन को रोटेट कर लिया है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को अब एक बेटर व्यू देखने को मिल रहा होगा। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और यहाँ से डेस्कटॉप मोड को इनेबल कर देना है। इससे ये होगा कि जो आपके सामने ये फॉन्ट है, डिटेल है, ये काफ़ी अच्छी तरीके से दिखने लगेंगे। तो आपके सामने सबसे पहले कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, जहां लेफ्ट हैंड अपर साइड में आप लोगों को epfo की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी और बगल में लिखा होगा employees provident fund organisation India, जो कि epfo की फुल फॉर्म है। तो आप लोगों को सिंपली नीचे की तरफ स्लाइड डाउन करना है और यहाँ आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे, पहला UAN का और दूसरा पासवर्ड का। मैं आपको जूम आउट करके दिखाना चाहता हूँ कुछ इस तरीके का। तो आपको सिंपली यहाँ यूएन नंबर फिल करना है। अगर आप लोगों के पास यूएन नंबर नहीं है तो आपको सिंपली video के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को एक लिंक अवेलेबल करा दिया जाएगा, जिस पे मैंने एक डेडिकेटेड video बना रखी है कि आप किस तरीके से बिना यूएन नंबर के भी अपना pf निकाल सकते हैं।
तो आपको सबसे पहले यहाँ अपना यूएन नंबर फिल करना है, उसके बाद अपना पासवर्ड। अगर आपके पास पासवर्ड भी नहीं है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, मैं पासवर्ड बनाने के ऊपर भी एक डेडिकेटेड video क्रिएट ज़रूर करूँगा। और जैसे ही आप पासवर्ड क्रिएट करोगे तो यहाँ एक ऑप्शन आ जाएगा कैप्चा का, जो कि आप लोगों को ऊपर एक इमेज शो कराई जाएगी, आपको एज it is नीचे दिए हुए बॉक्स में फिल कर देना है। तो चलिए मैं इन तीनों चीज़ों को यहाँ फिल कर देता हूँ। तो आप लोग अब देख सकते हैं मैंने इन तीनों चीज़ों को यहाँ फिल कर दिया है। और जैसे ही आप इन तीनों चीज़ों को यहाँ फिल कर दोगे तो आपको सिंपली नीचे की तरफ दो बटन मिल जाएंगे, पहला साइन इन का और दूसरा रीसेट का। तो आप लोगों को सिंपली साइन इन के बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं अब साइन इन के बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों अब आप लोग देख सकते हैं हमने जैसे ही साइन इन पे क्लिक किया अब हम अपने member id में लॉगिन हो चुके हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ मेरी सारी डिटेल आ रही है। देखिए मैं नीचे की तरफ स्लाइड डाउन करता हूँ तो मेरी जो भी डिटेल्स हैं वो यहाँ क्लियरली शो हो रही हैं। तो मैं अब आपको प्रॉब्लम समझाता हूँ कि जो प्रॉब्लम है वो क्या आती है। तो आपको यहाँ सिंपली व्यू पे क्लिक करना है और आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सर्विस हिस्ट्री का, आपको यहाँ क्लिक कर देना है। अब देखिए जैसे ही मैंने सर्विस हिस्ट्री पे क्लिक किया तो वो यहाँ जो मेरा पेज है वो एक बार रिलोड हुआ है। और जैसे ही पेज रिलोड हुआ आपको नीचे की तरफ स्लाइड डाउन करना है। दोस्तों दिक्कत ये आती है जैसे कि ये जिनका pf है उनने पहले काम किया M S Honda cars India limited में और उसके बाद ये कंपनी रिजाइन दे दी इसमें इन्होंने एक दस दो हज़ार सत्रह को, और उसके बाद दूसरी कंपनी ज्वाइन कर ली Minda Kosi aluminium wheel private limited, इसमें इन्होंने रिजाइन दे दिया सत्रह, सॉरी चौदह सात दो हज़ार अट्ठारह को। अब ये जो प्रेजेंटली काम कर रहे हैं ये कर रहे हैं thermo electric company India private limited में। तो अब ये pf निकालना चाहते हैं एम एस होंडा और मिंडा कोसी का, जो कि ये निकाल नहीं पा रहे हैं। और किस लिए नहीं निकाल पा रहे हैं मैं आपको बताता हूँ। आपको देखिए यहाँ ऑनलाइन पे क्लिक करना है, ऑनलाइन सर्विसेज पे देखिए, और जैसे ही आप ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करोगे तो आपको फर्स्ट ऑप्शन क्लेम फॉर्म पे क्लिक करना है। अब देखिए जैसे ही मैंने क्लेम फॉर्म पे क्लिक किया तो मेरे सामने यहाँ ऑनलाइन वाला पेज खुल के आ गया है। तो आपको सिंपली नीचे की तरफ स्लाइड डाउन करना है और यहाँ आपको एक ऑप्शन मिलेगा सर्विस डिटेल्स का, जहाँ आपको member id दिखेगी। अब member id आप नोट करिए ध्यान से, लास्ट में है डबल जीरो टू फोर, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिक लिया है, हमने कोई सिलेक्ट नहीं किया है। तो हम दोबारा उसी पेज पे चलते हैं, सर्विस हिस्ट्री वाले पेज पे।
अब देखिए जैसे ही हमने सर्विस हिस्ट्री पे क्लिक किया, हम दोबारा अपने पेज पे आ चुके हैं। अब देखिए जो member id ले रहा है वो ले रहा है डबल जीरो टू फोर वाले का, और हमें pf निकालना है मान लीजिए M S Honda cars India limited का। तो यही दिक्कत है, तो इसी प्रॉब्लम का मैं सॉल्यूशन करने वाला हूं। तो आप लोगों को वापस ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करना है और आपको दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ online member one E P F account transfer request. तो आपको यहाँ क्लिक करना है और जैसे ही आप यहाँ क्लिक करोगे जो आपका पेज है वो एक बार रिलोड होगा। अब देखिए जो हमारा पेज है वो रिलोड हो चुका है। दोस्तों माफ़ी चाहूँगा video थोड़ी सी लंबी होगी क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल डिटेल में बता रहा हूँ आपको। तो आपको सिंपली यहाँ नीचे की तरफ स्लाइड डाउन करना है, तो आपको यहाँ एक ऑप्शन मिल जाएगा, पहला प्रेजेंट एम्प्लॉयर और दूसरा प्रेजेंट, सॉरी पहला प्रीवियस एम्प्लॉयर और दूसरा प्रेजेंट एम्प्लॉयर का। तो आपको प्रीवियस एम्प्लॉयर पे क्लिक करना है और जो मैंने अभी आपको member id दिखाई थी आपको वहाँ से सिंपली उस member id को कॉपी करना है और यहाँ enter M I D U A N, तो यहाँ Company तो अलग नहीं है, सॉरी Company अलग है बट member id अलग है, ठीक है। तो आपको यहाँ क्लिक करना है और जैसे ही आप यहाँ क्लिक करोगे तो आप जो वहाँ से member id कॉपी करोगे आपको यहाँ पेस्ट करनी है और यहाँ आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, गेट डिटेल और रीसेट का। तो आपको गेट डिटेल्स पे क्लिक करना है और जैसे ही आप गेट डिटेल्स पे क्लिक करोगे तो आपका जो भी pf में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा और जैसे ही आप ओटीपी सेंड करोगे और उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सबमिट का। आप जैसे ही सबमिट पे क्लिक करोगे आप 100% उस pf को अपने जो भी member id में transfer करना चाहते हो उस member id में transfer कर पाओगे। अगर आप transfer ना कर पाओ, किसी प्रकार की आपको प्रॉब्लम आए, तो आप मुझे डायरेक्टली नीचे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी और इंस्टाग्राम आईडी से कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की video में बस इतना ही। video अच्छी लगे channel को subscribe और video को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। और दोस्तों प्लीज़ हमेशा video को पूरा देखा करें, जब भी आप video को समझ पाओगे कि मैं आपको क्या बताना चाहता हूं।
तो दोस्तों जैसा कि हम लोगों ने अभी अपनी मोबाइल स्क्रीन के जरिए आप लोगों को बताया कि आप किस तरीके से अपनी पिछली Company का पैसा यानी अपनी दो member id का पैसा एक member id में किस तरीके से ज्वाइंट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपका pf कटता है तो ये आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट video होगी। तो दोस्तों video अच्छी लगी तो channel को subscribe और video को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। और दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आपके पास pf की किसी भी तरीके की प्रॉब्लम आ रही है आपको pf निकालने में, लाइक आपकी डेट ऑफ बर्थ की प्रॉब्लम, आपके नाम की प्रॉब्लम जो कि आपके आधार कार्ड या किसी भी डॉक्यूमेंट से मैच नहीं कर रही है, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर या फिर ईमेल आईडी या फिर इंस्टाग्राम आईडी से मुझे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करें। मैं 100% आपकी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों video अच्छी लगे channel को subscribe और video को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।